नमस्कार साथियों, CG JOB EDUCATION के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है। छत्तीसगढ़ में नई शिक्षक भर्ती की हलचल फिर हुई तेज, टी और ई संवर्ग अब हो सकते हैं एक। जी हां साथियों, मैं आज इस वीडियो में इसी विषय पर चर्चा करूंगा। जो साथी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। साथियों, जैसे कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर शो हो रहा है, देख सकते हैं छत्तीसगढ़ शासन स्कूल शिक्षा विभाग संवर्ग टी मंत्रालय महानदी भवन नवा रायपुर, 22 जनवरी 2024 की ही ये अपडेट है, जिसमें संचालक लोक शिक्षण संचालनालय इंद्रावती भवन अटल नगर नवा रायपुर। यहाँ विषय में देख सकते हो, स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत बस्तर एवं सरगुजा संभाग में शिक्षकों के बारह हजार चार सौ नवासी पदों को भरने हेतु विज्ञापन जारी करने विषयक। अब यहाँ पर एक बातें समझ में नहीं आ रही है, जब बारह हजार चार सौ नवासी पदों पर यहाँ पर भर्ती विज्ञापन जारी करने की बात की जा रही है, जबकि भर्ती विज्ञापन तो कब का जारी हो चुका है, अगला लिस्ट होना है, निकलना है, ठीक है। और दूसरी बात, यहाँ जब आप नीचे की ओर जाएंगे तो देख सकते हो यहाँ पर कई सारी, अ, क्वेश्चंस निकल कर आती है। एक तो यहाँ पर शब्द लिखा हुआ है भर्ती विज्ञापन जारी करने विषयक, जो कि एक अच्छी खबर हो सकती है आने वाले समय में। दूसरी बात, उपरोक्त विषय अंतर्गत संदर्भित पत्र का कृपया अवलोकन करें। उस उक्त पत्र द्वारा ई संवर्ग के पदों को टी संवर्ग में परिवर्तन किए जाने के संबंध में आपके द्वारा प्रस्ताव भेजा गया था। अर्थात साथियों, ये जो है यहाँ पर ई संवर्ग के पदों को टी संवर्ग में परिवर्तन, मतलब देखो यहाँ पर ई और टी संवर्ग समाप्त भी किया जा सकता है। काफी सारे लोगों द्वारा लगातार जो है ज्ञापन के माध्यम से ई और टी संवर्ग को खत्म करने के लिए ज्ञापन भी दिया जा रहा था। तो माननीय महोदय द्वारा नोटशीट में एक ही संवर्ग हेतु प्रस्ताव दे सभी भर्तियां एक ही संवर्ग में क्यों नहीं की जा सकती, टिप अंकित की गई है। अतः इस संबंध में विस्तृत प्रस्ताव अभिमत सहित उपलब्ध करावे। कहने का तात्पर्य है ये पॉजिटिव है, आने वाले समय में आपको जो है शिक्षक भर्ती देखने को मिल सकती है, पहली बात। और दूसरी बात मैं आपको ये भी बता दूं साथियों, इस, अ, वीडियो के माध्यम से जो ई और टी संवर्ग है, ई और टी संवर्ग भी जो है आने वाले समय में खत्म भी हो सकता है, जैसे कि आज के इस नोटिफिकेशन से जो बातें निकल कर सामने आ रही है उसके हिसाब से। यहाँ पर मैं आपको एक बात और बता दूं साथियों, यहाँ पर थोड़ा सा जो संदर्भ में आप आओगे तो सोचने वाली बात हो जाती है। क्रमांक सीधी भर्ती 2024 देख सकते हो, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ लिखा है बारह चार दो हजार चौबीस, अर्थात 12 अप्रैल 2024। अब ये जो 12 अप्रैल 2024 की तिथि क्या चीज है, ये बातें जो है संदर्भ का पत्र क्रमांक में जो तारीख दिया हुआ है, यहाँ पर जो 3-4 महीने बाद की तारीख है, अर्थात आने वाले समय की तारीख है। तो अभी इस पर ज़्यादा कुछ हम अभिमत नहीं दे सकते, लेकिन ये एक पॉजिटिव खबर हो सकती है। ई और टी संवर्ग वाले जो साथ जो है कई सारे साथी ट्राइबल में थे तो एजुकेशन की बात कर रहे थे, एजुकेशन ट्राइबल की बात कर रहे थे, तो अगर जो है ये दोनों को एक साथ कर दिया जाता है, मर्ज करके एक बना दिया जाता है, तो ऐसे में जितने भी शिक्षक हैं और साथ ही साथ आने वाले समय में जो शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो है बहुत अच्छा रास्ता खुलेगा। और आने वाले समय में जब एक हो जाएंगे, अर्थात ई और टी जो है एक हो जाएंगे, तब जो है शिक्षक भर्ती भी बहुत जल्दी आपको देखने को मिल सकती है। कहीं ना कहीं ये एक पॉजिटिव खबर है आप सबके लिए आने वाले समय में, आने वाले समय में जितने भी जो शिक्षक भर्ती आएंगी उन सब के लिए। फिलहाल मैं ज़्यादा इस पर चर्चा नहीं करूंगा। जय हिंद।